हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, चैनल पर आज भी दो वीडियोस, इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड हो चुकी हैं, आप चैनल पर विजिट करके उनको भी देख सकते हैं। चलिए आज इस वीडियो में हम अगेन बात करेंगे सिंटेक्स इंडस्ट्री शेयर के बारे में। देखिए दोस्तों, सिंटेक्स इंडस्ट्री शेयर में लगातार तूफानी तेज़ी जारी है और इस शेयर के मीन्स इस वीडियो के टाइटल से आप देख ही चुके होंगे कि अगर आप इस शेयर को अभी सेल करोगे तो आपको बहुत सारा पाप लगेगा। ऐसा मैं दोस्तों क्यों बोल रहा हूं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा। अगर मैं आज की परफॉर्मेंस की बात करूं तो आज शेयर में अपर सर्किट दोबारा देखने को मिला है। एक मंथ में देखें तो लगभग 84% की तेज़ी बरकरार है। छः मंथ में तो मीन्स 321% की तेज़ी है। एक साल की बात करें तो एक साल में 312% के रिटर्न सिंटेक्स इंडस्ट्री ने दिए हैं। तो दोस्तों, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं कि अगर आप इस शेयर को अभी बाय सेल करोगे तो आपको पाप लगेगा। देखिए दोस्तों, जो इसके पुराने शेयर होल्डर्स हैं उसमें से मैं भी एक हूं। हमने बड़ा पेन झेला है इस शेयर में, क्योंकि इस शेयर में बड़ी दिक्कतें, पहले ये शेयर बिल्कुल मीन्स एक टाइम में तो लॉकडाउन के टाइम में तो ये पैसों में चला गया था, तो उस समय तो काफ़ी दिक्कतें हमने इसमें झेली थी और हमारा पैसा भी जो है वो फंस गया था। बट दोस्तों, अभी जैसा आप सभी को पता है कि जो रिलायंस है, मीन्स अंबानी साहब हैं, वो इसको ख़रीदने में बड़े दिलचस्प हैं और उन्होंने बिड भी लगाई है और जल्द ही हमें ये चीज़ ऑफिशियल आती हुई दिखाई दे सकती है। जल्द ही हमें दिखेगा कि जो अंबानी साहब है उन्होंने सिंटेक्स इंडस्ट्री को एक्वायर कर लिया है। तो उसके बाद तो जो इसमें भयानक रैली आएगी उसका तो हमें वेट है ही। उस मेरे हिसाब से अगर ऐसा जल्दी होता है तो 50 प्लस के लेवल पर 60 तक के लेवल को ये आसानी से टच कर सकता है। तो दोस्तों, हमने बड़ा इसमें पेन झेला है, बट अब हमारे जो जितने भी सिंटेक्स इंडस्ट्री के शेयर होल्डर हैं सभी के दिन बदल चुके हैं। सभी अब इस प्रॉफिट रैली में एंजॉय कर रहे हैं। मैं तो सभी को ये सजेस्ट करना चाहूँगा, देखिए वैसे तो आप लोगों का पैसा आपकी अपनी मर्जी है, लेकिन जो अभी इसमें प्रॉफिट में बैठे हुए हैं वो एंजॉय करें और अभी शेयर को सेल करने की गलती ना करें, क्योंकि अभी तो शुरुआत है। जैसे कहते हैं कि अभी तो मूवी का ट्रेलर है, आगे हमें बहुत कुछ देखना है। जल्द ही मीन्स बहुत जल्द ही हमारे सामने ऑफिशियल न्यूज़ आ जाएगी कि इस कंपनी को अंबानी साहब 99.99% चांसेस यही हैं कि मुकेश अंबानी जी इस स्टॉक को मीन्स इस कंपनी को एक्वायर कर लेंगे। और उसके बाद जो आलोक इंडस्ट्री में हमें देखने को मिला था वो चीज़ इसमें भी सेम हमें देखने को मिलेगी।
बट मैं आपको दोबारा ये बात कहना चाहूँगा कि ये जो कंपनी है ये आलोक इंडस्ट्री से काफ़ी ज़्यादा बेहतर इंडस्ट्री है। इसमें थोड़े मैनेजमेंट के इश्यूज़ पुराने रहे हैं, बट अब सब कुछ जब मुकेश अंबानी जी के हाथ में ये चीज़ चली जाएगी तो हमें मीन्स बहुत कुछ चीज़ें इसमें अच्छी होते हुए भी देखने को मिलेगी। और इस चीज़ का जो इम्पैक्ट है, मीन्स जो जब से ये न्यूज़ आई है, मीन्स पिछले पंद्रह दिन से हमें शेयर पर भी इसका इम्पैक्ट देखने को मिल रहा है। आप देख रहे हैं कि लगातार तूफानी तेज़ी बरकरार है। एक टाइम में तो यहाँ से डाउन आया था, लेकिन उसके बाद जब ये ऑफिशियल मैंने वीडियो बनाकर आप सभी को अपडेट किया था, एक ऑफिशियल लेटर जो इनकी मीटिंग हुई थी उसका हमने देखा था कि इसमें अंबानी साहब सबसे ऊपर थे, इंटरेस्टेड थे। तो उसके बाद से तो लगातार अभी शेयर में तूफानी तेज़ी बरकरार है और ये आगे भी कंटिन्यू रहेगी। एक चीज़ दोस्तों याद रखना, अब मान लो इस शेयर में जो इतनी भयंकर तेज़ी है तो अब इसमें ऑपरेटर्स जो लोग हैं वो काफ़ी एक्टिव हो चुके हैं और ऑपरेटर्स जो होते हैं वो न्यूज़ बेस्ड जितने भी स्टॉक्स में रैली आती है, और आज यहाँ तो न्यूज़ क्या बहुत अच्छी ज़्यादा बहुत ही बढ़िया अपडेट है, तो इन शेयर्स में जो ऑपरेटर्स लोग होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं। तो अगर सपोज़ करो कल इस स्टॉक में हमें लोअर सर्किट अगर देखने को मिलेगा या दो दिन लोअर सर्किट लगातार देखने को मिलेगा, तो आप लोगों को बिल्कुल भी घबराने की बात ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो ये ऑपरेटर्स लोग होते हैं, ये जो हमारे इन्वेस्टर्स होते हैं, जो नए रिटेल इन्वेस्टर्स हैं जिनके पास लिमिटेड पैसा है, उन लोगों को ये डराते हैं, शेयर को डाउन लाते हैं और उसके बाद ये अपने आप बड़ा माल उठाते हैं और फिर ये पैसे बहुत ज़्यादा कमाते हैं। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से यही कहना चाहूँगा कि अगर स्टॉक में हमें एक या दो दिन मीन्स लोअर सर्किट भी अगर देखने को मिलते हैं तो हमें उस चीज़ में बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। हमारी जो न्यूज़ है, जिस न्यूज़ के बेस पे इसमें इतनी इतनी अच्छी रैली चल रही है, वो न्यूज़ जल्द ही ऑफिशियल आ सकती है और उसके बाद इस स्टॉक में यहाँ से मीन्स तीन से चार गुना होने का पोटेंशियल अभी बाकी है। और इसका साफ इम्पैक्ट जैसे मैं आपको दिखाना चाहूँ, वॉल्यूम्स पर हमें साफ दिख रहा है। अगर एक मंथ की एवरेज की बात करें तो एक करोड़ मीन्स आप यहाँ मंथली एवरेज डाटा देख सकते हैं, एक करोड़ की ट्रेडिंग का जो एवरेज का डाटा है वो हमारा सिंटेक्स इंडस्ट्री में देखने को मिल रहा है। तो मैं यहाँ सिर्फ मेरा ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद था कि अगर शेयर में हल्की फुल्की हमें गिरावट भी न यहाँ से होती है, थोड़ी बहुत होती है, वैसे तो 99% मेरे हिसाब से होगी नहीं क्योंकि न्यूज़ ही इतनी बड़ी है और जल्द ही ऑफिशियल आने वाली है। अगर होती भी है तो आप लोगों को इस कंडीशन में घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग बिंदास होकर इस स्टॉक को होल्ड करें और अपने जो रिटर्न्स हैं, जितना हमने वेट किया है, इतना इसमें स्टॉक में हमने पेन झेला है, तो हम अब आग इसमें अच्छा खासा मीन्स मल्टीपल टाइम्स के रिटर्न्स इसमें कमा सकें। तो दोस्तों आप भी अपनी जो राय है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।